नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं Flamingo के first chapter the last lesson को। तो दोस्तों आप देखते रहिएगा इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम कुछ बहुत ही कमाल धमाल क्वेश्चन भी यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं जिनके एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा है। तो यार इस वीडियो के अंदर हम लेटेस्ट सिलेबस के अनुसार the last lesson को पढ़ने वाले हैं और इस वीडियो का संपूर्ण मज़ा लेने के लिए आप एक बार किताब में से रीडिंग ज़रूर से मार लीजिएगा और साथ ही आपको इस वीडियो के कंप्लीट नोट्स भी देखने को मिलेंगे, तो लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप फ्री में उनको डाउनलोड कर लीजिएगा। इस वीडियो के अंदर हम कंप्लीट चैप्टर की समरी को देखेंगे, साथ ही माइंड मैप को देखेंगे, जिससे आपको इस चैप्टर को याद करने में बहुत ही आसानी रहेगी। कुछ हम important question, previous year question, sample paper question, then stand alone MCQ, VVIP question, extract based question, MCQ से बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर देखने वाले हैं, तो कंप्लीट आपका यहाँ पर ये चैप्टर कवर हो जाएगा। तो आइए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं हमारे इस वीडियो को। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे मिशन 100 को और अकॉर्डिंग टू लेटेस्ट CBSE के सिलेबस हम यहाँ पर आगे बढ़ने वाले हैं। अभी हम स्टार्ट करने वाले हैं the last lesson और आयरोनी देखिए कि ये अपनी Flamingo की किताब का पहला चैप्टर है और इस चैप्टर का नाम लिख रखा है the last lesson. तो अभी हम इस टाइटल के सिग्निफिकेंस को भी यहाँ पर देखेंगे। एक बार आपको अगर मैं सिलेबस दिखाऊं तो यार जो लेटेस्ट CBSE का सिलेबस है कुछ इस प्रकार का है। अगर आप अपनी Flamingo की किताब का इंडेक्स पेज खोलेंगे तो वहाँ पर आप देखेंगे जो प्रोज वाला सेक्शन है वो तो पूरा आपके बार आपके सिलेबस का हिस्सा है। पोएट्री की अगर हम बात करें तो एलिमेंट्री स्कूल वाली पोएम बस नहीं आ रही, उसके अलावा जितनी भी पोएम है सारी आ रही हैं और इन सारी पोएम्स को ऑलरेडी हमने कवर भी कर रखा है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप वहाँ से इन सारी पोएम्स को भी देख सकते हैं। बढ़ते हैं हम आगे और सबसे पहले हम मिल लेते हैं इस चैप्टर के पोएट से तो या ऑथर से। तो इस चैप्टर को लिखा है अल्फोंसो डाउडेट ने और ये फ्रांस से बिलोंग करते हैं। सो लास्ट लेसन यार ब्यूटीफुली यहाँ पर एक ह्यूमन टेंडेंसी को दर्शाता है जो कि है प्रोक्रेस्टिनेशन। प्रोक्रेस्टिनेशन मतलब क्या होता है? चीज़ों की लर्निंग को पोस्टपोन करना। जैसे एग्ज़ाम का जब टाइम आता है तब हम एक बार को तो ज़रूर से पछताते हैं कि यार काश हमने पहले पढ़ लिया होता, है ना। और जब हमारा नॉर्मल सेशन चल रहा होता है तब हम चीज़ों को टालते रहते हैं कि यार आज नहीं कल पढ़ लेंगे, कौन सी कल ही एग्ज़ाम है, है ना। सो उसको आगे बढ़ाते रहते हैं, चीज़ों को पोस्टपोन करते रहते हैं और इसी फिनोमेना को, इसी मानव की टेंडेंसी को प्रोक्रेस्टिनेशन बोलते हैं। और इस चैप्टर के अंदर ब्यूटीफुली इस चीज़ को बताया गया है कि जब यहाँ पर डूम्स डे आता है, डी डे आता है, कयामत का दिन आता है, उस समय हमें समय की वैल्यू पता लगती है।
सो, कुछ इंपॉर्टेंट शब्दों को देख लेते हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो अपनी परीक्षा में कीवर्ड्स की तरह, और डेफिनेटली यहाँ से आपको बहुत ही कमाल के मार्क्स मिलने वाले हैं। तो पहला शब्द है क्रिपिंग। क्रिपिंग का मतलब होता है जब चिड़िया चहचहाती है, हाई पिच्ड साउंड निकालती है, तो उसको हम क्रिपिंग बोलते हैं। रेजिस्ट करना मतलब खुद को रोकना, ड्रिल करना मतलब एक एक्सरसाइज करना या फिर प्रैक्टिस करना, ठीक है। दो मतलब होते हैं ड्रिल के, पहला तो ड्रिलिंग मशीन से ड्रिल करना, छेद करना, और दूसरा है कि एक्सरसाइज करना। जैसे यहाँ पर जो आर्मी रहती है वो ड्रिल करती है, मॉक ड्रिल्स करती है, है ना। देन बसल, बसल मतलब होता है भाई एकदम एनर्जेटिक मैनर में इधर उधर मूव करना। इसके साथ एक और शब्द का यूज़ किया जाता है जो कि है हसल, तो हसल बसल। नेक्स्ट है अपने पास कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स है, आपको मैं मिलवा देता हूँ। तो दो ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है इस चैप्टर के अंदर, एक है मिस्टर एम एम एल और एक है हमारा प्यारा सा चिंटू मतलब फ्रेंड्स। स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। तो फ्रेंड्स यार रिलेक्टेंट है टू गो टू स्कूल, है ना। पॉइंट वाइज मैं आपको इस चैप्टर की समरी बताऊंगा जिससे आपको आंसर लिखने में बहुत आसानी रहेगी सब्जेक्टिव क्वेश्चन के, और चैप्टर भी कवर हो जाएगा। तो रिलेक्टेंट मतलब होता है हिचकिचाना। तो फ्रेंड्स जो है हमारा वो स्कूल जाने से हिचकिचा रहा है। तो यार जो फ्रेंड्स है जब स्कूल के लिए निकलता है तो बहुत ज़्यादा लेट हो जाता है, सुबह सुबह का ये टाइम है। वो अपने टीचर की डांट से डर रहा है क्योंकि मिस्टर एम एम एल ने अनाउंस किया था कि भाई पार्टिसिपल्स पर आप सभी बच्चों का टेस्ट लिया जाएगा। और पार्टिसिपल्स मतलब क्या होता है, एक form of verb which can be used as an adjective, ठीक है। तो एक ऐसी वर्ब जिसको एडजेक्टिव की तरह यूज़ किया जाए उसको अपन पार्टिसिपल्स बोलते हैं। हालांकि परीक्षा में आपसे नहीं पूछेंगे पार्टिसिपल्स क्या है, लेकिन हाँ एक मतलब जानने के हिसाब से मैंने आपको बता दिया। तो भाई साहब जो फ्रेंड्स है उसका टेस्ट होने वाला था पार्टिसिपल्स का, और वो पहले स्कूल के लिए थोड़ा सा लेट था। एक पल को सोचता है कि यार क्यों ना मैं अपने दिन को बाहर ही बिता लूँ, मतलब बंक कर लूँ क्लास, है ना। बंक करना मतलब क्लास से छुट्टी मार लेना बिना किसी को बताए। तो वो उसके मन में एक पल को एक ख्याल आता है कि मस्त सनशाइन एंजॉय करूँगा, चिड़िया को चहचहाते हुए देखूँगा, सोल्जर्स को ड्रिल करता हुआ देखूँगा। लेकिन फिर भाई साहब उसको ख्याल आता है कि अगर मिस्टर एम एम एल को पता लग गया मैंने बंक किया है तो भाई वो तो डांटेगा ऐसे ही, घर पे फ़ोन अलग लगाएगा, वहाँ से अलग ठुकाई होगी, पिटाई होगी। तो बेस्ट है कि मैं निकल लूँ पहली फुर्सत में स्कूल। तो हमारा जो फ्रेंड्स है वो पहली फुर्सत में निकल जाता है स्कूल। एंड जब वो स्कूल जा रहा होता है तो वहाँ पर वो नोटिस करता है बीच में टाउन हॉल है ना, टाउन हॉल मतलब शहर का वो इलाका जहाँ पर सबसे ज़्यादा भीड़ रहती है, नोटिस बोर्ड चिपका हुआ रहता है, बुलेटिन बोर्ड रहता है, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ हो रखी थी। तो उस भीड़ को तो वो एक पल के लिए नेग्लेक्ट करता है कि भाई पहले स्कूल पहुंच जाता हूँ वरना फालतू ही पिटाई हो जाएगी, लालिमा छा जाएगी, है ना। नाउ यूजुअल एटमॉस्फेयर स्कूल में कैसा होता था कि एकदम सब कुछ बहुत ज़्यादा हलचल होती थी, कमोशन, हसल बसल। टीचर अपने रूरल जो उनका रूलर है है ना, स्केल है, उसको बेंच पर पीटते थे। तो इस प्रकार का यूजुअल सीन यहाँ पर स्कूल में रहता था। लेकिन आज सब कुछ अलग था। जैसे ही फ्रेंड्स स्कूल पहुँचता है, सरप्राइज हो जाता है भाई साहब सन्नाटा देखकर। फ्रेंड्स ने नोटिस किया कि जितने भी उसके क्लासमेट्स थे ऑलरेडी बेंच पर बैठ चुके हैं और मिस्टर एम हेमल भी अपना आयरन जो रूलर है उसको लेकर इधर उधर घूम रहे हैं। इंस्टीड ऑफ स्कॉल्डिंग, तो पहले तो उसकी बहुत फटती है कि भाई साहब अंदर जाऊंगा तो सबसे पहले तो मुझे मुर्गा बनना पड़ेगा ना। एक पल को सोच लेता है बाहर ही मुर्गा बन जाता हूँ, लेकिन फिर सोचता है चलो चल के तो देखते हैं, अब इतनी मेहनत मशक्क़त करी है तो एक बार चल लेते हैं। तो अंदर जाता है, सर मे आई कम इन? तो सर भाई साहब बिल्कुल उसको नहीं डांटते हैं और बहुत ही काइंड मैनर में उससे बोलते हैं कि महाराज अपनी कुर्सी ग्रहण कीजिए। <laughs> So after Franz had calm down, अब फ्रेंड्स धीरे धीरे काम डाउन हो ही रहा था, तो उसने नोटिस किया कि यार मिस्टर एम एम एल ने तो भाई क्या गजब की ड्रेस पहन रखी है, स्पेशल अटायर, अटायर मतलब कपड़े उसने पहन रखे हैं जो कि सिर्फ वो स्पेशल ओकेजन्स पे ही पहना करते थे। ना वो सरप्राइज हो जाता है पीछे देख के, पीछे तो देखो है ना, पीछे क्या था, विलेजर्स वहाँ पर बैठे हुए थे भाई साहब, और सब एकदम क्वाइटली बैठे हुए थे और सब बहुत ज़्यादा उदास थे, सैड थे। नाउ बर्लिन से एक ऑर्डर आता है और एम हेमल अपनी चेयर पर बैठ जाते हैं। वो ऑर्डर को सुनाते हैं एकदम जेंटल टोन में, सीरियस होकर कि बच्चा पार्टी, आज का जो ये लेसन है ये आपका लास्ट फ्रेंच लेसन है। एक बर्लिन से ऑर्डर आया है ना, बर्लिन मतलब जर्मनी की कैपिटल बर्लिन, वहाँ से ऑर्डर आया है कि कल से दो डिस्ट्रिक्ट्स एल्सेस और लॉरेन के स्कूल्स में जर्मन पढ़ाई जाएगी और आज ये मेरा लास्ट लेसन है और उसके बाद फिर मैं स्कूल छोड़कर चला जाऊंगा। Those words were shock to little Franz. भाई साहब छोटा अपना निब्बा है ना, और उसको जैसे ये वर्ड सुनाते हैं एकदम से शॉक उसको लग जाता है और उसको अब समझ में आती है कि अरे बिड़ू भाई, इसलिए वहाँ पर टाउन हॉल पे इतनी भीड़ लग रखी थी। देन वो रिग्रेट करता है कि यार क्यों मैंने अपने फ्रेंच के लेसन्स नहीं पढ़े, क्यों मैंने इतना टाइम वेस्ट किया। And the thought that Mister M Hamel was going away, अरे कल से ये खड़ूस मास्टर जी भी चले जाएंगे। तो ये सब तो उसको सोच के ही, मतलब जितने भी पुराने पाप पुण्य कर रखे थे मिस्टर एम हेमल ने, पाप एक्चुअली में है ना, उन सभी को भूल जाता है कि वो कितने क्रैंकी थे, कैसे रूरल पटक पटक के मारते थे बच्चों को, पीटते थे, है ना, सब कुछ वो भूल जाता है। और क्यों भूलता है वो? क्योंकि उसको एक थॉट आता है कि अरे यार कल से बंदा चला जाएगा। नाउ फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा सॉरी फील करता है उनके लिए भी कि यार देखो कैसे ये इनका लास्ट लेसन है एंड इसीलिए इन्होंने एकदम अपने बेस्ट क्लॉथ्स पहन रखे हैं। और पीछे जो विलेज के एल्डर्स थे वो भी वहाँ पर ग्रेटिट्यूड शो करने आए थे ना, ग्रेटिट्यूड मतलब एक थैंक यू टाइप बोलने वहाँ पर आए थे। एंड वो ग्रेटिट्यूड शो कर रहे थे ना सिर्फ मिस्टर एम एम एल को बल्कि एक रेस्पेक्ट अपनी कंट्री और अपनी मातृभाषा को भी।
Then mister M Hamel criticise करते हैं सबसे पहले तो खुद को, है ना, अपनी खुद की आलोचना वो करते हैं और फिर एल्सेस के लोगों को भी वो यहाँ पर क्रिटिसाइज़ करते हैं। While Franz was thinking all of this he was called out, ठीक है। और किस लिए क्रिटिसाइज़ करते हैं mister M Hamel? Franz जो फ्रेंच लैंग्वेज है इसको लाइटली लेने के लिए। तो ये सब फ्रांस सोच ही रहा होता है, इतने में उसका नाम बुला लिया जाता है कि उठो चिंटू बेटा, जल्दी से पार्टिसिपल्स के रूल सुना दो। फ्रेंड्स कोशिश करता है लेकिन भाई अब पढ़ के ही नहीं आया था तो क्या ही कोशिश हो जाएगी, है ना। तो वो चुपचाप वहाँ पर खड़ा हो जाता है। अब बहुत ज़्यादा एम्बरेस फील हो रहा होता है, शर्मिंदा होता है वो बहुत ज़्यादा, है ना। और एक्सपेक्ट कर रहा है कि भाई साहब गंजेश भाई अब तो मुझे डांटेंगे इसे, है ना। गंजेश मतलब मिस्टर एम एल भाई अब तो डांटेंगे ही। In fact he blame the parents, है ना, लेकिन वो बिल्कुल उसको डांटते नहीं हैं। और in fact mister M L blame करते हैं पेरेंट्स को और ख़ुद को कि यार क्यों हमने प्रायोरिटाइज नहीं किया लर्निंग को, है ना। जो पेरेंट्स थे वो अपने बच्चों को भेज देते थे फार्म्स एंड मिल्स पर पैसे कमाने के लिए, और जो मिस्टर एम एम एल है वो भी कई बार बच्चों को छुट्टी दे देते थे अपनी बीवी के साथ फिशिंग जाने के लिए। तो इसलिए वो दोनों को ही क्रिटिसाइज़ करते हैं। Now mister M M L अब बोलते हैं कि यार जो फ्रेंच भाषा है वो दुनिया की सबसे बेस्ट भाषा है, ये सबसे ब्यूटीफुल है, सबसे क्लियरेस्ट है, सबसे लॉजिकल है, और बिल्कुल भाई साहब गुणगान वो फ्रेंच लैंग्वेज के गाते हैं। उन्होंने विलेजर्स को यहाँ पर ये भी बोला था कि विलेजर्स जब तक तुम अपनी लैंग्वेज को गार्ड करोगे, इसकी संरक्षणा करोगे, है ना, इसका संरक्षण करोगे, इसको प्रोटेक्ट करोगे, तब तक भाई साहब कोई भी तुम्हें बिल्कुल नहीं हिला पाएगा, है ना। It will act as a key to your prison, और ये तुम्हें जितनी भी बंदिशें हैं उन सबसे मुक्त करने का भी एक ज़रिया बनेगी। देन उसके बाद लास्ट लेसन यहाँ पर दिया जाता है। Mister M M L open करते हैं अपनी ग्रामर बुक, है ना, ग्रामर की किताब को, and then taught them the last lesson, आखिरी उनको लेसन पढ़ाते हैं। फ्रेंड्स मतलब इतना ज़्यादा अमेज था कि यार कितना बेहतर वो पढ़ा रहे हैं यार सर, है ना, क्योंकि उसके पहले तो भाई कभी क्लास में ध्यान रहता नहीं था। आज पहली बार ध्यान दे के बैठा था वो क्लास में, तो उसको लग रहा था कि यार कितना आसान सब्जेक्ट है यार, सब कुछ समझ में आ रहा है। देन उसके बाद राइटिंग का उनका लेसन होता है, एंड that day उनको नई किताबें डिस्ट्रीब्यूट की गई थी और सब इतने ज़्यादा सिंसियर्स थे कि क्या ही बताएँ। Now after a while Franz notice करता है मिस्टर एम एम एल को कि वो बिल्कुल चुपचाप बैठे हैं, मोशनलेस बैठे हैं अपनी चेयर पे और एक एक चीज़ को बिल्कुल अच्छे से देख रहे हैं। ऐसा लग रहा था कि वो सारी चीज़ों को अपने मन में बसाना चाहते हो, एंड it was like कि वो अपने मतलब है ना पूरे क्लासरूम को अपने दिमाग में प्रिंट करना चाहते थे। एंड गार्डन को वो देख रहे थे जहाँ पर उन्होंने 40 साल की फेथफुल सर्विस कर ली थी, है ना। तो यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है कि कितने साल सर्व किया था मिस्टर एम एम एल ने स्कूल को? 40 साल सर्व किया था।
Now final good bye का टाइम आ गया था। Even though mister M M L बहुत ज़्यादा ओवरवेलम हो गए थे ना, बिल्कुल लबालब हो चुके थे इमोशन से, उन्होंने हर एक बच्चे की बात को ध्यान से सुना, है ना, पेशेंटली और courageously, and with him everyone else in the class, सभी लोग इमोशनल हो गए। फाइनली चर्च की क्लॉक में बारह बज गए, घंटी बजी वहाँ पर, and mister M Hamel अपनी चेयर से उठ गए। उन्होंने कुछ बोलने की कोशिश करी, है ना, जाते जाते कुछ दो पांच शब्द बोलने की कोशिश करी, लेकिन वो बिल्कुल नहीं बोल पाए। सो वो ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़े और चौक उठा के उन्होंने लिख दिया विवा ला फ्रांस। इसका मतलब होता है लॉन्ग लिव फ्रांस, फ्रांस अमर रहे। और फिर उन्होंने जेस्चर से क्लास को डिसमिस कर दिया और सभी लोग अपने घर चले गए। तो इस प्रकार से वाला चैप्टर यहाँ पर होता है समाप्त। एक छोटा सा अपडेट आप सभी के लिए, अभी Unacademy पर यार एक बहुत ही कमाल का ऑफर चल रहा है, जहाँ पर आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट Unacademy के प्लस के सब्सक्रिप्शन पर मिलेगा। बाईस अगस्त से लेकर छब्बीस अगस्त तक ये ऑफर वैलिड है और अगर आप यूज़ करते हैं कोड APpedia तो ये ऑफ़र आप अवेल कर पाएंगे, जहाँ पर भारत के टॉप एडुकेटर्स आपको पढ़ाते हैं और एकदम मस्त वे में आप अपनी एग्ज़ाम की तैयारी यहाँ से सुनिश्चित कर सकते हैं। तो अनलॉक कोड है APpedia, जो कि अपने चैनल का नाम है, और लिंक्स आपको सारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब हम यहाँ पर माइंड मैप इसका देख लेते हैं। तो माइंड मैप से आपको क्या फ़ायदा होगा कि सब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनाने में आसानी रहेगी। जैसे friends fear while going to school, है ना, तो क्यों फ्रेंड्स को डर लग रहा था? पहली बात तो वो लेट था स्कूल के लिए, है ना, एम एम एल की डांट से डर रहा था, और तीसरा है कि उसने पार्टिसिपल्स पे लेसन भी प्रिपेयर नहीं किया था। उसके बाद वो क्या प्लान बनाता है, यहाँ से एक प्रश्न आ आता है। तो पहला है कि वो सोचता है कि मैं बंक कर लूँ क्लास को, है ना, एंजॉय करूँगा बर्ड्स की क्रिपिंग को, सोल्जर्स को ड्रिल करते हुए देखूँगा, लेकिन वो लास्ट में इस टेम्पटेशन को, इस लालच को ओवरकम करता है और पहली फुर्सत में स्कूल निकलता है। नाउ क्या सीन था टाउन हॉल पे? तो यार टाउन हॉल पे मतलब जहाँ पर वो बुलेटिन बोर्ड था, बहुत पिछले कुछ सालों से बुरी खबरें वहाँ पर आ रही थी क्योंकि फ्रांस युद्ध में हार रहा था और क्राउड वहाँ पर था। Then उसके बाद स्टूडेंट्स के अटेंशन के बारे में अगर प्रश्न आता है तो सभी लोग एकदम क्वाइटली काम कर रहे थे, पिन ड्रॉप साइलेंस था। और इवन मतलब होता है ना कि क्लास में मधुमक्खी आ गई, सारे बच्चे बच्ची शोर गुल्ला करने लग गए, हल्ला गुल्ला करने लग गए, तो वो भी नहीं हुआ। इवन बीटल्स, है ना, छोटा छोटा कीड़ा अगर वो भी जा रहा है तो भी क्लास में कोई डिस्टर्ब नहीं हो रहा है, सब अपने काम से काम रख रहे हैं। Now M Hamel क्या एड्रेस करते हैं स्टूडेंट को, यहाँ से प्रश्न आता है। तो पहली बात तो एम एल ने बोला पूरा अटेंशन मुझे चाहिए, लास्ट लेसन ये फ्रेंच का, जर्मन पढ़ाई जाएगी, और फ्रेंच को यहाँ इसी टाइम पे सॉरी फील होता है, है ना, पश्चाताप करना चाहता है वो, and deeply pained at the thought that mister M Hamel जाने वाले हैं। अब एम हैमेल के क्या व्यू थे, तो पहली बात वो क्रिटिसाइज़ करते हैं पेरेंट्स को, खुद को और चिल्ड्रन को, ना, सभी को क्रिटिसाइज़ यहाँ पर करते हैं।
Then M Hamel अपना लास्ट लेसन जब पढ़ाते हैं तो फ्रेंच लैंग्वेज को सबसे ब्यूटीफुल लैंग्वेज बोलते हैं, ग्रामर लेसन देते हैं, राइटिंग लेसन देते हैं और ऐसा लग रहा था कि सब कुछ एक बार में पढ़ाना चाहते हैं। मिस्टर एम हैमेल के डेडिकेशन की अगर बात करें तो 40 साल की सर्विस हो चुकी थी, अभी तक कुछ ज़्यादा उनके पढ़ाने के अंदाज में बदला नहीं था, है ना। डेस्क बेंचेस ये सब पुरानी हो गई थी, जो ग्राउंड में ट्री लगाया था वो छोटे से बहुत बड़ा हो गया था, लेकिन अभी तक मिस्टर एम हैमेल एजुकेशन के प्रति बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड थे। एम हैमेल के करेज की बात करें, उनके साहस की बात करें तो वो लास्ट लेसन को डिलीवर करते हैं, है ना, आंखों से आंसू आ जाते हैं, सब इमोशनल हो जाते हैं। एम हैमेल के अगर पेट्रियोटिज्म की बात करें तो चर्च में जैसे ही बारह बजती है ट्रम्पेट्स बजने लग जाते हैं। एम हैमेल ब्लैक बोर्ड पे लिखते हैं विवा ला फ्रांस और क्लास को डिसमिस कर देते हैं अपने जेस्चर से। देन विलेजर्स का अगर अपन ट्रिब्यूट देखें तो वो सबसे पहले तो पश्चाताप करना चाहते हैं ना, repentance for not coming to the school. Mister M Hamel की 40 साल की सर्विस के लिए ग्रेटिट्यूड शो करना चाहते हैं और as a mark of respect for the country वो क्लास की बैक बेंचेस पे बैठे हुए थे। देन यूजुअल सीन क्या होता था स्कूल में, हसल बसल रहती थी, ओपनिंग क्लोजिंग ऑफ डेस्केस, है ना, डेस्क जो बेंचेस है बच्चे उसको आगे पीछे करते रहते थे। यूनिसन मतलब एक सुर में लेसन को रिपीट करना और टीचर भी रूलर को बार बार स्ट्राइक करता था अपने ध्यान को केंद्रित करने के लिए ना, लोगों के ध्यान को अपने ऊपर ग्रैब करने के लिए। ना स्कूल में क्या क्या चेंजेस नोटिस किए गए, सब कुछ साइलेंट था, एम हैमेल अपनी ओकेजनल ड्रेस में थे, देन क्लासमेट्स ऑलरेडी अपनी प्लेसेस पर हो चुके थे, है ना। सरप्राइज हो गया वो क्लासरूम के देख के कि कितना क्वाइट है। एम हैमेल बहुत काइंडली बिहेव कर रहे थे, सीरियस थे सब लोग और विलेज एल्डर्स पीछे बैठे थे। तो यहाँ से भी सब्जेक्टिव प्रश्न आ सकता है। अब कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आपको बता देते हैं। शॉर्ट आंसर क्वेश्चन पहला है कि what was Franz expected to be prepared for the school, तो फ्रेंड्स को पार्टिसिपेंट्स प्रिपेयर करना था। देन सेकंड प्रश्न है कि what did Franz notice that was unusual about the school that day, तो जनरली तो हसल बसल रहता है, कमोशन रहता है, रैपलिंग ऑफ रूलर रहता है, लेकिन उस दिन सब कुछ क्वाइट था। एक प्रैक्टिस क्वेश्चन आपके लिए, आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना है कि what had been put up on the bulletin board, तो इसका आंसर आपको पीपीटी में मिल जाएगा। लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस की अगर हम बात करें तो पहला प्रश्न जो कि बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि क्या ये पॉसिबल है to carry pride in one's language too far, क्या हम हमारी लैंग्वेज पर बहुत ज़्यादा लंबे समय तक गर्व कर सकते हैं? एंड आप लिंग्विस्टिक चाउविनिज्म के बारे में क्या समझते हैं, ठीक है। तो चाउविनिज्म मतलब होता है लगाव, बहुत ज़्यादा लगाव या फिर प्यार, है ना, और लिंग्विस्टिक मतलब भाषा, तो भाषा के प्रति बहुत ज़्यादा प्यार किसी भी इंडिविजुअल का। जैसे आपने इंडिया में भी देखा होगा, है ना, वेरियस जितने भी अपने स्टेट्स हैं वहाँ पर अलग-अलग लैंग्वेजेस बोली जाती है और उनसे बहुत ज़्यादा प्यार भी किया जाता है, है ना। जैसे गुजरात में गुजराती, बंगाली, पंजाबी, ठीक है, तो अलग-अलग प्रकार की लैंग्वेजेस भारत में बोली जाती है।
तो उससे आप इसको कहीं ना कहीं रिलेट कर सकते हो कि हाँ बिल्कुल लिंग्विस्टिक चाविनिज्म का मतलब होता है कि एक एग्रेसिव और अनरिजनेबल बिलीफ रखना अपनी खुद की भाषा पे। और कई बार क्या हो जाता है, ये एक्सेसिव प्रेजुडिस का कारण हो जाता है, है ना। जैसे आपने कुछ समय पहले देखा होगा कि मुंबई के अंदर साउथ इंडिया से लोग आते थे तो मुंबई वाले लोग उनको मतलब मना करते थे कि यहाँ पर सिर्फ मराठी लोग ही जॉब करेंगे, है ना। तो कई बार ये प्रेजुडिस का रूप भी ले लेता है, एक भेदभाव भी वहाँ पर से देखने को मिलता है। Then इसके बाद ये जो लैंग्वेज के प्रति बहुत ज़्यादा प्यार है, है ना, ये कहीं ना कहीं इसके पॉजिटिव्स भी हैं, नेगेटिव्स भी हैं, तो दोनों आपको यहाँ पर लिखना रहेगा। एंड इस प्रकार से आप इस क्वेश्चन को डील कर सकते हैं। Then इसके बाद कुछ एमसीक्यूज आपके लिए। ऑथर कौन है लास्ट लेसन के, तो अल्फोंसो डाउडेट, ऑप्शन डी। कौन सी कंट्री से थे, फ्रांस से थे। Then story किस चीज़ को हाईलाइट करती है, प्रोकेस्टिनेशन को हाईलाइट करती है। Then uh, किस चीज़ को टेकन फॉर ग्रांटेड लिया गया था, टाइम और स्कूल, है ना, तो समय और स्कूल दोनों को टेकन फॉर ग्रांटेड लिया गया था, ऑप्शन बी। Then क्या यहाँ पर लास्ट लेसन सिंबलाइज करता है, तो लैंग्वेज और फ्रीडम का loss, option D. Then what does the last lesson signify, तो यहाँ पर से क्या हो गया था, चेंज इन लाइफ, लोगों की ज़िंदगी बदल गई थी, है ना, क्योंकि सरकार तो बदली थी, टीचर्स भी बदले थे, लैंग्वेज बदला था, है ना, और वो पहले आज़ाद थे अब गुलाम हो गए थे, तो टोटल मिला के उनकी लाइफ में चेंज हो गया था। देन मार्चिंग शोल्डर सोल्जर्स किस चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं, तो वो रिप्रेजेंट करते हैं डॉन ऑफ प्रूशिया, ना, डॉन मतलब उदय, है ना, जैसे सूर्य उदय होता है, तो उदय हुआ प्रूशिया का और अस्त हुआ या डिफीट हुई फ्रेंच पीपल की। Then from where orders have came, तो ऑर्डर्स आए थे बर्लिन से, है ना, ऑप्शन सी बर्लिन, या फिर अगर ऑप्शन में जर्मनी होता तो भी वो भी इसका आंसर हो जाता। किस इफेक्ट की बात की जा रही है, तो ट्रांजिशन की बात की जा रही है ना। इफेक्ट मतलब जैसे आपने देखा होगा वीडियो एडिटिंग के अंदर इफेक्ट्स हम डालते हैं, है ना, एक वीडियो और दो वीडियो दोनों के बीच में एक ट्रांजिशन डाला जाता है, तो ट्रांजिशन एक प्रकार का इफेक्ट, और इस चैप्टर के अंदर भी हमें ट्रांजिशन देखने को मिल रहा है, है ना, लैंग्वेज का ट्रांजिशन, गवर्नमेंट का ट्रांजिशन, फ्रीडम का transition, hence option C is the right answer. France क्यों रिलेक्टेंट था स्कूल जाने के लिए, बिकॉज उसने पार्टिसिपल्स का लेसन्स प्रिपेयर नहीं किया था, तो option D is the right answer. CBSE में एक प्रश्न पूछा था कि ये जो कंक्लूडिंग स्टेटमेंट था विव ला फ्रांस, ये क्या शो करता है, तो ये शो करता है कि मिस्टर एम हेमल बहुत ज़्यादा ओवरवेल्म हो चुके थे इमोशन से, है ना, ऑप्शन ए। देन एक प्रश्न यहाँ पर आया था 2021 में ही अभी कि comment on the significance of the villagers, तो विलेजर्स वाले प्रश्नों का आंसर आप ऐसे दे सकते हैं कि वो पहली बात तो है ना, ये मैंने आपको उसमें बताया था माइंड मैप में कि as a sign of repentance, है ना, तो वहाँ पर वो पश्चाताप के लिए आए थे, ट्रिब्यूट देना चाहते थे टीचर को उनकी 40 साल के सर्विस के लिए, और कंट्री को रिस्पेक्ट शो करने के लिए भी वो वहाँ पर बैठे हुए थे।
पी वाई क्यू में है कि what had the narrator counted on to enter unnoticed, तो जनरली वो किस चीज़ पर भरोसा रखता था, है ना, क्लास में जाने के लिए, तो हसल बसल, कमोशन, इन सभी का वो सहारा लेता था। What a thunder clap these words were to me, है ना, तो क्या वर्ड्स थे जिसने उसको शॉक कर दिया था। तो जब मिस्टर एम एम एल ने बोला था कि ये लास्ट लेसन है और कल से मैं नहीं रहूँगा, तो इस चीज़ को देखकर बहुत ज़्यादा शॉक हुआ था। देन uh, क्या वो अनाउंसमेंट था जिसने जो मिस्टर एम एम एल ने बोला था एंड क्या उसका इम्पैक्ट हुआ फ्रांस पे, है ना। तो पिछला वाला क्वेश्चन टाइप ही है, तो अनाउंसमेंट है कि फ्रांस के दो डिस्ट्रिक्ट्स में अब जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी और कल से वो यहाँ पर नहीं आएंगे, मतलब कल से कोई और टीचर टेक ओवर कर लेगा। अब कुछ वी वी आई पी प्रश्न है ना, ये CBSE के क्वेश्चन बैंक में था, तो इसको आप पढ़िएगा पूरा पैसेज को। पहला प्रश्न है यहाँ पर कि what does narrator refer to with the poor man. Poor man से नरेटर क्या यहाँ पर बताना चाहते हैं। तो देखो यहाँ पर पुअर मैन का मतलब गरीब आदमी नहीं है, यहाँ पर पुअर मैन का मतलब एक सिंपैथी यहाँ पर उसके लिए की जा रही है ना, या फिर सॉरी फील किया जा रहा है मिस्टर एम एम एल के लिए। सो ऑप्शन सी के he feel sorry for mister M M L कि ये उनका लास्ट लेसन है। देन एक मुहावरा आपको यहाँ पर बताना है विलेजर्स के अटेंडिंग पे, है ना, उन्होंने अटेंड किया था, तो यहाँ पर बेस्ट हो जाएगा option B, too little too late, है ना, मतलब बहुत कम एफर्ट विलेजर्स की तरफ से, वो भी बहुत लेट। अब क्या ही हो सकता है ना, अब तो ऑर्डर ही आ गया है। देन उसके बाद कुछ एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस, तो यहाँ पर स्पीकर इन लाइंस का Franz, then mister M Hamel कौन थे, तो वो फ्रांस के टीचर थे। Then why Franz was in great dread, क्यों उसको डर था, क्योंकि he had not prepared for the grammar lesson. And what did Franz think of a moment, so एक मोमेंट के लिए उसने क्या सोचा था कि मैं क्लास को बंक कर लेता हूँ, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, तो ये एक्सट्रैक्ट को भी आप इसको पढ़िएगा। यहाँ पर पूछा है कि कहाँ से एक्सट्रैक्ट लिया गया है, तो लिया गया है the last lesson से। टीचर कौन है यहाँ पर, मिस्टर एम हेमल है। क्या वो चीज़ें हैं जो कि they happened every day at the school, है ना, तो ग्रेट पसल नॉइस ये सब रहती थी। देन रैपिंग का मतलब क्या होता है, रैपिंग का मतलब होता है striking to attract the attention. Attention पाने के लिए टीचर उस लोहे के स्केल को बेंच पर पटकता है। सो ऑप्शन सी। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हों, सवाल या सुझाव हो, तो ज़रूर से आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दोस्तों मैंने आपके लिए कमेंट बॉक्स के अंदर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पिन कर रखा है, आपको इसका आंसर हैशटैग एन एस लिखकर अगले लाइन से स्टार्ट करना है। मैं आपके सभी आंसर्स को मॉनिटर करूंगा, कहीं कोई दिक्कत होगी तो मैं आपको सुझाव दे दूंगा। आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इससे और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियोज़ बनाने के लिए। सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बेल आइकन को आप जरूर से दबा दीजिएगा ताकि हमारे चैनल के लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।